हाय फ्रेंड्स, welcome करती हूँ आप सभी का आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है because आज मैं आपके लिए जो रिक्रूटमेंट लेकर आई हूँ वो आई हुई है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से और फ्रेशर कैंडिडेट के लिए ये वैकेंसीज आई हुई है। किसी टाइप का कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है और सिर्फ और सिर्फ यहाँ फ्रेशर कैंडिडेट के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। अगर कोई एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। सो, किस तरह अप्लाई करना है, क्या क्या रहने वाली है एलिजिबिलिटी, डिस्कस करेंगे ब्रीफ में। वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना। अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि हर एक Notification आप तक टाइमली पहुंच जाए। बाकी इस रिक्रूटमेंट के अलावा काफ़ी सारे नए डिपार्टमेंट की वैकेंसीज आ चुकी हैं, जिसमें अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली आप हमारी ऑफिशियल साइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। हमारी ऑफिशियल साइट www.glory.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर मिल जाएगा और आप स्क्रीन पे वेबसाइट भी देख पा रहे हैं। आप चाहो आप इसको डायरेक्टली गूगल पे टाइप कर सकते हो, फर्स्ट नंबर पे आपको हमारी ऑफिशियल साइट मिल जाएगी। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए अब हम बात करेंगे इनकम टैक्स की आई हुई डायरेक्ट वैकेंसीज के बारे में, किस तरह अप्लाई करना है और क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है। ब्रीफ में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को आपने कंप्लीट ज़रूर देखना है ताकि आपके मन में किसी भी तरह का कोई डाउट ना रहे कि जैसे अप्लाई कैसे करना है, किसी टाइप का आपको कोई कन्फ्यूज़न ना रहे कि अप्लाई को लेकर कि आपको पता नहीं चल पा रहा अप्लाई करना किस तरह है। उसके लिए चलते हैं हमारी ऑफिशियल साइट के ऊपर, वहाँ पर चल के आपको बताती हूँ अप्लाई आपको करना किस तरह से और क्या-क्या एलिजिबिलिटी इन वैकेंसीज़ के लिए आपके लिए रहने वाली है। तो चलिए अब चलते हैं अपनी ऑफिशियल साइट के ऊपर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हम अपनी ऑफिशियल साइट के ऊपर आ चुके हैं, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, हमारी ऑफिशियल साइट का भी और इस रिक्रूटमेंट का अलग से भी। इसमें सबसे पहले बात करते हैं डिपार्टमेंट नेम की। जो ये वैकेंसीज आउट की गई है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने वैकेंसीज को आउट किया है। एप्लीकेशन मोड इस बार जो आपका ऑफलाइन रहेगा और फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं इन वैकेंसीज के लिए। सबसे पहले बात करते हैं सैलरी की। आपकी इसमें सैलरी रहने वाली है 5200 से thirty four thousand eight hundred per month, plus इसके अलावा 4600 आपको ग्रेड पे इसमें दिया जा रहा है। 3 से 4 टाइप की वैकेंसीज आई हुई है। वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे किस पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी है, कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले आपको बताती हूँ अप्लाई आपको किस तरह से करना है। ऑफिशियल Notification के साथ इन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म को अटैच किया, ठीक है। उस पहले एप्लीकेशन फॉर्म को आप डाउनलोड करेंगे, उसको आपने फिल करना, अपना name, contact number, father name, qualification आपकी क्या है, because इसमें जो वैकेंसीज है हर एक क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली आउट की गई है। 10th पास की अलग है, 12th पास की अलग है, Graduate कैंडिडेट के लिए अलग है। अगर पोस्ट ग्रेजुएशन वाले अप्लाई करना चाहते हैं वो ग्रेजुएशन बेसिस पे कर सकते हैं। इसके अलावा बात आती है अप्लाई कौन-कौन कर सकता है।
तो इसमें मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल है, दोनों ही इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया, अप्लाई करना भी स्टार्ट हो चुका है। अब बात आती है कौन कौन सी वैकेंसीज इसमें आउट की गई है। इसमें जो वैकेंसीज है 10th पास की है, 12th Graduate की वैकेंसीज आउट हुई है। पोस्ट की बात करें तो पहली जो पोस्ट है आईटीआई की है, मतलब इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की फर्स्ट पोस्ट है जो आउट हुई है। सेकंड जो पोस्ट है स्टेनोग्राफर ग्रेड बी की वैकेंसीज आउट हुई है। और थर्ड जो पोस्ट है MTS means multitasking staff की वैकेंसीज है जो इस बार इन्होंने आउट की हुई है, जिसके लिए 10th पास भी अप्लाई कर सकते हैं, 12th पास भी कर सकते हैं। अगली जो पोस्ट है वो है टैक्स असिस्टेंट की पोस्ट है। अब बात करते हैं पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी की, ताकि आपको पता चल पाए कौन सी पोस्ट के लिए कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें अलग अलग वैकेंसीज आउट हुई हैं, अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट जो अप्लाई करने की फिफ्टींथ अप्रैल 2021 है। एक इंपॉर्टेंट बात, एप्लीकेशन फ़ीस, एप्लीकेशन फ़ी इन वैकेंसीज को आपको किसी टाइप की कोई फ़ी पे नहीं करनी है। आप फ्रेशर हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं, आप मेल हैं या फिर फीमेल है, दोनों एलिजिबल हैं, दोनों अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप रिजर्व कैंडिडेट हैं चाहे अनरिजर्व कैंडिडेट है, किसी को किसी टाइप की कोई फ़ी पे नहीं करनी है इन वैकेंसीज के लिए। उसके बाद बात आती है एज लिमिट की। एज लिमिट से पहले आपको बताती हूँ क्वालिफिकेशन, और उसके साथ पहले आपको एज लिमिट ही बता देती हूँ। इसमें जो पहली पोस्ट है वो है tax assistant stenographer grade B और एमटीएस के लिए जो आपकी एज लिमिट है 18 मिनिमम, 27 मैक्सिमम, प्लस रिलैक्सेशन है ओबीसी को, इसमें 5 साल का है और एससी एसटी को 10 साल का। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के लिए 18 से 30 साल आपकी एज आप अप्लाई कर सकते हैं, प्लस आपको रिलैक्सेशन इसमें दिया जा रहा है अलग अलग कैटेगरी वाइज जो उन्होंने मेंशन किया, जैसे 5 साल का ओबीसी को, 10 साल का एससी एसटी को एंड अदर्स को रिलैक्सेशन इसमें दिया जा रहा है। अब हम बात करते हैं पोस्ट वाइज क्या क्या क्वालिफिकेशन इन वैकेंसीज के लिए रहने वाली है। तो इसमें जो पहली पोस्ट है वो है स्टेनोग्राफर की। आप 12th पास हो, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ जो स्टेनोग्राफर की पोस्ट है इसके लिए इन्होंने स्पीड मांगी हुई है, ट्रांसक्रिप्शन की अलग है, कंप्यूटर पे आपकी जो है वो 65 से 80 वर्ड्स पर मिनट की इन्होंने मेंशन किया एंड अदर्स है जो आप खुद Notification में एक बार स्टेनोग्राफर के लिए ज़रूर चेक करना, उसके अकॉर्डिंगली आपको इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं सेकेंड पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी है, फिर बात करेंगे थर्ड एंड फोर्थ की। सेकंड जो पोस्ट है वो है एमटीएस की, मतलब मल्टीटास्किंग स्टाफ की। आप 10th पास से आप अप्लाई कर सकते हैं, 12th पास से अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएशन वाले अगर इंटरेस्टेड है वो भी अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद नेक्स्ट जो पोस्ट है third, third and fourth post की बात करेंगे, टैक्स असिस्टेंट या फिर टैक्स असिस्टेंट की जो पोस्ट है ना, इसके लिए Graduate कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और जो अदर पोस्ट है उसके लिए भी। अब बात आती है सिलेक्शन प्रोसीजर की। सिलेक्शन प्रोसीजर में इसमें आपका या तो इंटरव्यू होगी या फिर सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाली है।
एग्ज़ाम आपका कोई नहीं होगा, किसी भी पोस्ट के लिए कोई एग्ज़ाम इसमें नहीं होगा। और अगर आप फ्रेशर हैं, मेल है फीमेल है, और इसमें एक इंपॉर्टेंट बात है, मेल फीमेल इंडिया में किसी भी सिटी या स्टेट से बिलोंग करते हैं अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन भी इसमें आपकी जो है अक्रॉस इंडिया ही रहती है। अब बात आती है अप्लाई किस तरह से करना है। अप्लाई का आप अच्छे से समझ लेना, नहीं तो आपको डाउट रह जाएगा। इन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, एक फॉर्मेट है जो उन्होंने अटैच किया हुआ, अब आपको बता देती हूँ कहाँ पे मिलेगा, ठीक है। उस एप्लीकेशन फॉर्म के आपने क्या करना है, राइट हैंड साइड पे आपको अपनी लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगानी है और उसके साथ आपको अपने रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट, जैसे अपने क्वालिफिकेशन का डॉक्यूमेंट हो गया, अपना आईडी प्रूफ आपने साथ में लगाना है ताकि उनको पता चल पाए कौन कैंडिडेट है जो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात इन्होंने क्लियरली मेंशन की है, आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो उस पोस्ट का नाम आपने फॉर्म पर लिखना है और इनवेल्प के बाहर भी आपने लिखना है। जैसे चार तरह की पोस्टें बताई है मैंने आपको, आपको पोस्ट वाइज वहाँ पे सामने लिखना होगा किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है ताकि आपको कोई डाउट ना रहे बाद में, ठीक है। तो अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है। ये Notification है, एप्लीकेशन फॉर्म इसी के साथ उन्होंने अटैच किया हुआ है। एलिजिबल है, अप्लाई ज़रूर करना। ये जो वैकेंसीज है इन्होंने स्पोर्ट्स कोटा के अंडर वैकेंसीज है जो आउट की हुई है। स्पोर्ट्स कोटा वाले अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस कोई मांगा नहीं गया है। एलिजिबल है, अभी जाइए अप्लाई कीजिए। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.